तो ये देखिए, शाम को अगर चाय के साथ अगर आपको कुछ खाने को मन कर रहा है तो आप इसे बना सकते हैं, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता। तो एक मैं आपको देखिए यहाँ पे तोड़ के दिखाती हूँ कितनी ये खस्ता बने हैं, बहुत ही क्रिस्पी। तो ये बने हैं चावल के आटे से, तो आप भी एक बार बना के ट्राई करें।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुषमा आपका Sushma ki Rasoi में स्वागत करती हूँ।
तो सबसे पहले यहाँ पे मैं कढ़ाई चढ़ा लूँगी, उसमें ले रही हूँ एक कप पानी। तो पानी मैंने यहाँ पे डाल दिया है कढ़ाई में। इसके साथ डाल रही हूँ वन टीस्पून डाल रही हूँ यहाँ पे जीरा। इसी के साथ डाल रही हूँ हाफ टी स्पून डाल रही हूँ अजवाइन। वन टीस्पून यहाँ पे डाल रही हूँ कसूरी मेथी, थोड़ा सा क्रश करके डालेंगे यहाँ पे। अब डाल रही हूँ यहाँ पे हाफ टी स्पून चिली फ्लेक्स, इसी के साथ हाफ टी स्पून नमक। चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप हरी मिर्च को बारीक बारीक काट के डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून यहाँ पे मैं डाल रही हूँ कुटी हुई काली मिर्च और वन टेबल स्पून यहाँ पे डाल रही हूँ ऑलिव ऑयल। तो थोड़ा सा बॉईल आने देंगे और मिक्स कर लेंगे इसको। तो यहाँ पे एक बॉईल आ जाए, उसके बाद फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे बॉईल आ गया है, फ्लेम को मैंने लो पे कर दिया एकदम। इसके साथ मैं डाल रही हूँ वन एंड हाफ कप यहाँ पे डाल रही हूँ राइस फ्लोर, यानी डेढ़ कप यहाँ पे मैंने डाला है चावल का आटा। तो यहाँ पे अब मैं फ्लेम को लो पे रखा हुआ है एकदम और इसको अच्छे से मिक्स करना है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैश करते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी हमें यहाँ पे ज़्यादा नहीं डालना है, अगर डो गीला हो जाएगा तो जो मट्ठी है वो खस्ता नहीं बनेगी, papadi हमारी खस्ता नहीं बनेगी। दस मिनट मैंने गैस बंद करके ढक के रखा है इसको ताकि अच्छे से फूल जाए आटा। यहाँ पे देखिए अब मैं इसको निकाल लेती हूँ ट्रे पे। ये देख सकते हैं आप अभी भी इसमें से भाप निकल रही है, जो आटा है बहुत ही गर्म है। तो गर्म में ही हमें इसको अच्छे से गूंदना है। तो यहाँ देखिए इसको मैं अच्छे से मसल रही हूँ, इसको हमें एक डो की फॉर्म में लाना है। अगर ये ठंडा हो जाएगा तो ये गूंदेगा नहीं। तो यहाँ देखिए इस तरीके से इसको अच्छे से मसलते हुए डो की फॉर्म में लाना है। अगर आपका आटा जो है ज़्यादा ड्राई है तो आप पानी नहीं डालेंगे डायरेक्टली, हाथ को पानी में डिप करके फिर डालेंगे। तो ये देखिए मैं अच्छे तरीके से इसको एक डो की तरह इसको अच्छे से गूंद रही हूँ मसल मसल के। मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, एक्स्ट्रा ऊपर से डाला है। ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको मसल मसल के एक डो का फॉर्म दे दूँगी। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से गूंद लिया है यहाँ पे अच्छे से मसल के। अब इस पे डाल रही हूँ वन टीस्पून यहाँ पे मैं ऑयल डाल रही हूँ। ये देखिए अच्छे से मैंने ऑयल इस पे डाल दिया है और एक बार इसको अच्छे से दोबारा से इसको गूंद लेंगे। यहाँ पे देखिए तो ये गूंद के यहाँ पे देखिए तैयार है। अच्छे से एक बार इसको मसल लेना है।
अब मैंने यहाँ पे एक लोई तोड़ ली है। तो यहाँ लोई को मसल लेंगे अच्छे तरीके से। यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें लोई तैयार कर लेनी है। थोड़े से क्रैक आएंगे क्योंकि आटा जो है वो सख्त होता है, तो चावल का आटा सख्त होता है। तो यहाँ पे हमें इस तरीके से इसको अच्छे से मसलते हुए यहाँ पे देखिए मैंने लोई तैयार कर ली है। चलिए इसको बेलते हैं। आप छोटी-छोटी भी तोड़ के बट इसकी जो papadi है बना सकते हैं। मैंने कढ़ाई में ही इसको रख दिया है ताकि ये गर्म रहे और ठंडा ना हो। तो यहाँ देखिए अब इसको मैं बेल लेती हूँ अच्छे से। पहले चिकना कर लेंगे इसको दोबारा से। और यहाँ मैं इस पे लगा रही हूँ चावल का आटा, आप मैदा भी लगा सकते हैं ताकि ये चिपके नहीं। तो यहाँ पे देखिए इसको एकदम पतला बेलना है। तो आप ये मत सोचिएगा कि ये फट रहा है साइड से तो कोई प्रॉब्लम होगी, ऐसा नहीं है। इसको मैं बीच में से कट करूँगी। आप चाहें तो इसको ऐसे भी फ्राई कर सकते हैं। तो एकदम पतला बेलना है इसको, तभी एकदम खस्ता बनेंगे और बहुत बढ़िया बनेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने इसको एकदम पतला बेल लिया है। अब मैंने यहाँ पे कटर लिया है, उसको उससे मैं यहाँ पे कट कर लूँगी। आप ग्लास से कर सकते हैं और चाहे तो कटोरी से भी कर सकते हैं या किसी ढक्कन से भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से यहाँ पे मैं सारे बना के तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए तैयार हो चुके हैं, बहुत बढ़िया लग रहे हैं देखने में। चलिए इनको फ्राई करते हैं। तेल यहाँ पे मैंने मीडियम हॉट लिया है, गरम तेल एकदम नहीं लेना है। तो ये देखिए और उसको फ्राई भी हमें मीडियम हॉट पे ही करना है। तो यहाँ डाल देंगे, जितना आ जाए एक बार में उतना आप डाल सकते हैं इसमें। और एक अच्छा सा कलर आने तक इसको मीडियम हॉट, मीडियम फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है। तो यहाँ देखिए अच्छे से इसको एक कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। एक बार की जो papadi है, चाहे मट्ठी कह लीजिए, ये फ्राई होने में कम से कम पाँच से सात मिनट लग जाता है। हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये खस्ता नहीं होगी। तो यहाँ पे इस तरीके से देखिए इसको फ्राई कर लेंगे। चलिए पलट लेते हैं। हल्का सा एक कलर आ जाए इससे प्यारा सा, तो फिर इसको हम निकाल लेंगे। सबको इसी तरीके से पलट के बना लेंगे। तो यहाँ देखिए फ्राई हो चुके हैं। चलिए इनको निकाल लेते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया से फ्राई हुए, कितना बढ़िया इस पे कलर आया है। तो इसको निकाल लेती हूँ मैं। और इसी तरीके से जो और भी हमारी जो papadi है, Mathri है बना के रखी है, उसको भी इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। चाय के साथ ये बहुत ही बढ़िया लगती है, चाहे सॉस के साथ खाएं या किसी भी डिप के साथ आप खाएं, बहुत बढ़िया लगती है खाने में ये। और चाहें तो आप इसका चाट भी बना सकते हैं। ये देखिए जैसे papadi चाट मिलती है तो आप उसको वैसे भी बना सकते हैं। हेल्दी भी है क्योंकि हम इसको चावल के आटे से बना रहे हैं, मैदे से नहीं बना रहे हैं। तो ये देखिए अच्छा सा इसको भी कलर आने तक फ्राई कर लेंगे।
तो इसी तरीके से मैं यहाँ पे सारे बना के तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए ये भी फ्राई हो चुके हैं, इनको भी निकाल लेती हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने निकाल लिया है और सारे देखिए इसी तरीके से यहाँ पे बना के तैयार कर लिए हैं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खस्ता बन के तैयार हुए हैं ये। ये देख सकते हैं आप कितने बढ़िया लग रहे हैं। शेप में काटने का यही एक फ़ायदा होता है कि जो papadi है या Mathri है बहुत ही बढ़िया एक शेप में आती है। तो recipe अगर आपको पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट करके मेरे को ज़रूर बताइएगा। Thank you.